हलो मेरे प्यारे बच्चो आज हम देखेंगे अवकाश के की लिए पत्र कैसे लिखें अवकाश के लिए पत्र लिखने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि उसका फॉर्मेट क्या होता है तो चलिए देखते हैं सबसे पहले पत्र लिखने का फॉर्मिट सेवा में श्री प्रदान आचार्य जी, स्कूल का नाम, स्कूल का पता, दिनाब, विशय विशय में हमें लिखना है कि हम किस लिए पत्र लिख रहे हैं जैसे कि चुट्टी के लिए आवेदन पत्र, फिर आदर्निय महोदय या महोदया, उसके बाद आवेदन पत्र की बोडी, इसमें हमें बताना है कि हम आवेदन किस चीज के लिए लिख रहे हैं, जैसे कि चुट्टी के लिख रहे हैं, तो किस कारण से हम चुट्टी करना चाह रहे हैं देन धन्यवाल देन आपका आज्यकारी शिश्य या आपकी आज्यकारी शिश्य अगर लड़का है तो आपका आज्यकारी शिश्य अगर लड़की है तो आपकी आज्यकारी शिश्य उसके बाद नाम, देन, अन्त में कक्षा अब हम देखते हैं उधाराण की हम आवेदन पत्र कैसे लिखते हैं सेवा में श्री प्रधान आचार्यजी, फ्लाय हाई ग्लोबल स्कूल, शहाजानबाद, भोपाल दिनाग, विशय, छुट्टी के लिए आवेदन, पत्र, आदर्णिय, महोदय साविना निवेदन है कि मैं आपके विध्याले में कक्षा दूसरी का छात्र हूँ कल रात से मुझे तेच बुखार आजाने के कारण मैं शाला आने में असमल्थ हूँ क्रिप्या मुझे 6 अगस्त 2020 से 9 अगस्त 2020 तब छुट्टी देने का कष्ट करें आपकी अती क्रिपा होगी धन्यवाद आपकी आपका आग्यकारी शिश्य मोहित की प्यास बूस्त की आपकी आपकी वित आपकी आपकी आवस्त